जय हिंद दोस्तों तो आशा करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। चाहे आप लोग B P S C T R E one point zero में सेलेक्टेड हो या 2.0 में। तो बेसिकली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विद्यालय पदस्थापन पत्र वितरण कार्यक्रम को लेकर, और इसके साथ ही हम लोग जानेंगे विद्यालय पदस्थापन पत्र वर्सेज योगदान पत्र। जी हाँ दोस्तों, विद्यालय पदस्थापन पत्र वर्सेज योगदान प्रपत्र के बारे में, और इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपका कब तक मिलेगा अपने ज़िलों में। और इसके लिए तो देखिए, इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपका कब तक मिलेगा अपने ज़िलों में। और उसके साथ साथ मैं बात करूँ सैलरी को लेकर, तो सैलरी आपके कब से बनना स्टार्ट हो जाएंगे और फाइनली सैलरी आपके अकाउंट में कब तक मिलेंगे, तो इस पर भी मैं इसी वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को अंत तक जरूर देखें और साथ ही चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर करें, क्योंकि देखिए जितना आप लोग शेयर करते हैं, जितना आप लोग सब्सक्राइब करते हैं, उससे मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं आप सभी के बीच और अच्छा से अच्छा वीडियो ला सकूँ। और हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपके लिए मैं पहले ही बताना चाहूँगा कि जो मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ विद्यालय पदस्थापन पत्र और साथ ही योगदान प्रपत्र के बारे में जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये B P S C T R E one point O का है। तो आप लोग ध्यान में रखिएगा, जो भी B P S C T R E one point zero में सेलेक्ट हुए हैं तो उन्हीं के द्वारा किन्हीं कैंडिडेट से मैं मंगाया हूँ, जो कि आप सभी का पिछले वीडियो पे बार बार कमेंट आ रहा था कि सर विद्यालय पदस्थापन पत्र का फॉर्मेट आप लोग दिखाइए, तो मैं इसीलिए लाया हूँ। और जो भी बच्चे कन्फ्यूजन में होंगे तो अभी वीडियो छोड़ के जा सकते हैं 2.0 के, क्योंकि 2.0 के बारे में वीडियो के लास्ट में हम लोग समझेंगे कि आपके अपने ज़िले में कब तक आएंगे और इसके साथ ही आपके सैलरी कब तक मिलेंगे, ये मैं वीडियो को लास्ट में बताऊंगा। क्योंकि कई दफ़ा क्या होता है कि बहुत सारे कैंडिडेट देख लेते हैं और बाद में मैसेज करते हैं कि सर मैंने समझा 2.0 का है, 2.0 का तो मुझे मिला ही नहीं। तो इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया, क्योंकि वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपके हर एक जो डाउट है वो क्लियर हो सके। तो देखिए, ऐसे ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट का मैसेज आया था कि सर योगदान पत्र का पीडीएफ फॉर्मेट कृपया शेयर करें। तो चलिए फाइनली मैंने सोचा कि आप सभी के बीच शेयर कर देता हूं ताकि आप सभी को पता चल सके कि किस प्रकार से योगदान प्रपत्र होते हैं और योगदान और साथ ही विद्यालय पदस्थापन पत्र और कब से आपके सैलरी स्टार्ट होंगे, सारा कुछ इसमें आपको मेंशन मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी बेगूसराय, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग बिलोंग करते होंगे या जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रिजल्ट आपका आया था उसी डिस्ट्रिक्ट में आपके मिलेंगे। विद्यालय पदस्थापन पत्र यहाँ पे ऊपर में लिखा हुआ रहेगा और यहाँ पे आपके फ़ोटो लगे हुए रहेंगे। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपके सारा कुछ कोड यहाँ पे सारा कुछ लिखा रहेगा, जिस भी पत्रांक संख्या, एडवर्टाइजमेंट नंबर, जो भी सारा कुछ है, आप लोग जिस भी सब्जेक्ट में या जिस भी क्लास में आप लोग सेलेक्ट हुए हैं वो सारा कुछ यहाँ पे मेंशन रहेगा। इसके साथ ही पद का नाम आपके यहाँ पे रहेंगे, फिर आपके यहाँ पे नाम रहेंगे, फिर फादर्स नेम, फिर कैटेगरी, यहाँ पे रोल नंबर, सारा कुछ आपको यहाँ पे नीचे में मेंशन मिलेंगे।
साथ ही आपके यहाँ पे दिनांक रहेंगे और जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप लोग सेलेक्ट होंगे यहाँ पे सब्जेक्ट नेम मिलेंगे। फिर नीचे आपको आना है, देख सकते हैं कि बेगूसराय का ये है और इन जो कैंडिडेट का मैं यहाँ पे मंगवाया हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको बतौर विद्यालय अध्यापक जिला बेगूसराय के प्रखंड बछवाड़ा के विद्यालय जीपीएस रेलवे स्कूल इतना में पदस्थापित किया जाता है। आपका वेतन विद्यालय में योगदान के तिथि से प्रारंभ होगा। तो जो भी कैंडिडेट कन्फ्यूजन में होंगे कि मैं अभी बीआरसी में हूँ तो अभी का भी मुझे सैलरी मिलेगा, तो बिल्कुल आप लोग कन्फ्यूजन में हैं, इस कन्फ्यूजन को आपको दूर करना है। जिस दिन आप लोग फाइनल स्कूल ज्वाइन करेंगे उस दिन से आपके सैलरी बनना स्टार्ट हो जाएंगे। साफ साफ यहाँ पे लिखा गया कि आपका वेतन विद्यालय में योगदान की तिथि से प्रारंभ होगा और इसके साथ आप अपना योगदान संलग्न योगदान प्रपत्र के अनुसार प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक के समक्ष इस पत्र के निर्गत होने की तिथि दो दिनों के अंदर करें। ये दिया गया जिस दिन से आपको ये मिलेगा उसके दो दिनों के अंदर आपको किसी भी हाल में ज्वाइन करना है स्कूल को। हो सकता है किसी मेडिकल ट्रीटमेंट के कारण आप अगर एक दो दिन लेट भी जाते हैं तो उसके लिए ज़्यादा परेशानी आपको नहीं लेना है, फिर भी आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। नीचे में लिखा गया प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक संलग्न प्रपत्र के को हस्ताक्षरित कर मूल प्रति जिला शिक्षा पदाधिकारी बेगूसराय के कार्यालय में समर्पित करेंगे, जहां योगदान संबंधित परिवृष्ट सॉफ्टवेयर के माध्यम से सत्यापित की जाएगी। आपके नीचे में लिखा गया कि आपकी परिवीक्षा अवधि भी विद्यालय में योगदान की अवधि से प्रारंभ होगी। तो यहाँ पे और नीचे में देख सकते हैं जिला शिक्षा पदाधिकारी का यहाँ पे मोहर सारा कुछ लगा हुआ रहेगा। अब मैं नीचे बात करता हूँ कि जो आपके योगदान प्रपत्र क्या होता है। देखिए मेनली जो इम्पोर्टेंट आपके लिए ये भी होते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपका नाम, फादर्स नेम, एड्रेस सारा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा और नीचे में मेंशन रहेगा कि जिस भी एड्रेस या टीचर आईडी नंबर सारा कुछ लिखा मिलेगा। फिर जिला प्रखंड के प्रखंड बछवाड़ा के विद्यालय जीपीएस रेलवे यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आज दिनांक जिस दिन भी आप लोग ज्वाइन करेंगे उस दिन का यहाँ पे डेट यहाँ पे आपको मिला लिखा हुआ रहेगा। को पूर्वाहन या अपराह्न अपना योगदान समर्पित करता या करती हूँ। यहाँ पे सारा कुछ जो भी आप लोग जिस दिन ज्वाइन करेंगे तो यही आपके प्रपत्र होते हैं कि जिस दिन ज्वाइन करेंगे आप लोग उस दिन यहाँ पे मेंशन करेंगे। फिर देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रतिहस्ताक्षरता, यहाँ पे विद्यालय का प्रभारी का मोहर साइन रहेगा। फिर योगदान करने वाले विद्यालय अध्यापक का हस्ताक्षर, यहाँ पे नाम पता सारा कुछ रहेगा और इसको आपको डीपीओ ऑफिस या सॉरी डीईओ के ऑफिस में आपको जमा करने होंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं। अब देखिए नीचे में जो आपके कुछ नोट पॉइंट्स मेंशन किए गए, प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक का कर्तव्य है कि वह इस योगदान प्रपत्र की मूल प्रति जिला शिक्षा पदाधिकारी बेगूसराय को सौंपे और उसकी एक छाया प्रति अपने कार्यालय में रखे। तो यहाँ पे मेंशन कर दिया गया। तो यहाँ तक आपके लिए सारे अपडेट्स थे और इसके बाद मैं बात करूँगा जो T R E two point O से सेलेक्टेड हैं उनको कब तक ये मिलेंगे।
तो उनके लिए अगर मैं यहाँ पे डेट की बात करूँ तो अप्रॉक्स 10 फरवरी के आसपास से मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और जिनको भी लग रहा है कि मैंने ज़्यादा टाइम बता दिया, तो दोस्तों आप लोग टाइम का वेट करिए, फाइनली आपको पता चल जाएगा कि कब से आपके मिलना प्रारंभ होंगे। क्योंकि देखिए मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन ऑफिशियल आता है वही मैं आपके भी शेयर करता हूँ। हो सकता है 10 फरवरी से दो दिन पहले या दो दिन बाद हो, लेकिन अप्रॉक्स अराउंडिंग इसी के आसपास रहेंगे। यहाँ तक हो गया। और आपके सैलरी की मैं बात करूँ तो जिस दिन से आप लोग ज्वाइन करेंगे, जैसे 10 फरवरी है तो 10 फरवरी से अगर आप लोग ज्वाइन किए या 11 फरवरी को जाके आप लोग ज्वाइन किए तो 11 फरवरी से आपके सैलरी बनना स्टार्ट हो जाएंगे। और फाइनली आपको एक मार्च को, एक मार्च को आपके यहाँ पे 21 दिन या 20 दिनों की जितना सैलरी होगा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। सैलरी की मैं बात करूँ तो टाइम टू टाइम अभी सैलरी उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा।
दोस्तों दिया जा रहा है।
फाइनली अगर आपके इस रिलेटेड कुछ भी डाउट है आप लोग बेहिचक कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं प्रयत्न करूंगा कि हर एक का रिप्लाई कर सकूं। अगर किन्हीं का रिप्लाई नहीं कर पाया तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसका सॉल्यूशन ज़रूर लाऊंगा, क्योंकि पिछले कई वीडियो में बहुत सारे कैंडिडेट के द्वारा कमेंट आ रहा था कि सर आप लोग विद्यालय पदस्थापन पत्र दिखाइए कि इसका फॉर्मेट कैसा होता है और साथ ही जो है मेरे कब तक मिलेंगे, तो मैंने आपको वो भी यहाँ पे मेंशन कर दिया। और ये जब भी मिलता है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज, ये भी आप लोग एक ध्यान रखिएगा कि ये आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज मिलेगा। हो सकता है किसी डिस्ट्रिक्ट में 8 फरवरी से स्टार्ट हो जाए, किसी फरवरी, किसी डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है 11 फरवरी से स्टार्ट हो जाए। तो कुछ इस प्रकार से दो तीनों दिन, दो से तीन दिन या मैक्सिमम 5 दिनों के डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो उसके लिए पिछले बार बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो परेशान हो गए थे, तो आप लोगों को परेशान नहीं होना है और बिल्कुल बारीकी से ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने में किसी प्रकार की अगर परेशानी आती है तो आप लोग बेहिचक कमेंट कर सकते हैं और इससे रिलेटेड क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मेंशन कर दूंगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और इसी के साथ हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।